हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। इस वीडियो से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं जो कि है Internet Information Services या IIS। IIS या Internet Information Services, जिसे formerly Internet Information Server भी कहा जाता है, एक Web Server एप्लीकेशन है जो Microsoft ने डेवलप की है और Microsoft Windows के साथ वर्क करती है। Internet Information Service या IIS Windows Server के ऊपर भी अवेलेबल होती है और साथ ही साथ विंडोज़ क्लाइंट्स के ऊपर भी अवेलेबल होती है, यानी कि Windows क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम्स भी IIS सर्वर की तरह एक्ट कर सकते हैं और IIS की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन IIS 7 से पहले इसमें कुछ लिमिटेशंस थी कि अगर client operating systems IIS run करते थे तो वो मैक्सिमम 10 साइमल्टेनियस कनेक्शंस को सपोर्ट करते थे और सिर्फ एक ही website क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम के IIS के ऊपर रन कर सकती थी। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि मल्टीपल वेबसाइट्स आप क्रिएट करें तो ऐसा क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम पे पॉसिबल नहीं था IIS 7 वर्जन के पहले वाले वर्जन्स में। अब जब वर्जन्स की बात चली है तो Microsoft Windows के हर ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ लगभग एक IIS का वर्जन लॉन्च हुआ है। तो आपकी स्क्रीन पे IIS 1 से लेके IIS 8 तक वर्जन्स लिखे हुए हैं और साथ ही साथ उनके सामने ये भी लिखा हुआ है कि वो किस ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर अवेलेबल है। जैसे कि पहला IIS 1 Windows NT 3.51 के ऊपर फ्री एड ऑन की तरह अवेलेबल था और लेटेस्ट IIS 8 जो हमारे Windows Server 2012 और विंडोज़ 8 के साथ अवेलेबल है। हम इन सभी वर्जन्स को तो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन हाँ, हम शुरुआत करेंगे IIS 7 से, क्योंकि IIS 7 से Microsoft Windows ने अपने IIS सर्वर को बिल्कुल एक नए रूप में अवेलेबल करवाया है। और इसकी जो सबसे बड़ी फीचर है या सबसे बड़ी खासियत है वो ये है कि इसका मॉड्यूलर आर्किटेक्चर है, यानी कि ज़रूरत के हिसाब से ये मॉड्यूल्स, जिन्हें आप एक्सटेंशंस भी कह सकते हैं, ऐड भी कर सकते हैं और रिमूव भी कर सकते हैं। और जैसी आपकी ज़रूरत हो, जब आपको ज़रूरत हो, आप इन मॉड्यूल्स को ऐड कर लीजिए और जब आपको इसकी ज़रूरत नहीं है तो आप इन मॉड्यूल्स को रिमूव भी कर सकते हैं। और जिस स्पेसिफिक फंक्शनैलिटी को आप यूज़ करना चाहते हैं उससे रिलेटेड मॉड्यूल को ही आपको ऐड करना पड़ेगा। इस मॉड्यूलर आर्किटेक्चर से जो सबसे बड़ा बेनिफिट हुआ IIS 7 में वो ये है कि ये बहुत ज़्यादा सिक्योर हो गया, क्योंकि IIS सर्वर के ऊपर वो बहुत सारी फीचर्स अननेसेसरी रन नहीं करती हैं जिनकी हमें ज़रूरत ही नहीं है। इसके साथ साथ सिक्योरिटी से रिलेटेड है रिलायबिलिटी। अगर हमारी सिक्योरिटी ज़्यादा हो गई और हमारा सर्वर अच्छे से वर्क करने लग गया तो डेफिनेटली इसे हम रिलायबल भी कह सकते हैं। इसके अलावा इसके आर्किटेक्चर में भी कुछ चेंजेस हैं, प्लस जो इसकी मॉड्यूलर अप्रोच है उसकी वजह से भी ये ज़्यादा रिलायबल है। IIS 7 स्केलेबल भी है, यानी कि आपको स्केलेबिलिटी प्रोवाइड करता है। आप इसको ज़रूरत के अनुसार इसे बढ़ा सकते हैं और इसमें नया मैनेजमेंट टूल ऐड हुआ है जिससे आप IIS 7 को इजीली मैनेज कर सकते हैं। तो IIS 7 मैनेज करना भी बहुत आसान हो गया है अपने प्रीवियस वर्जन यानी कि IIS 6 से।
IIS 7 सभी पॉपुलर प्रोटोकॉल्स जैसे कि HTTP, HTTPS यानी कि hypertext transfer protocol over SSL और FTP एटसेट्रा को सपोर्ट करता है। तो हम IIS 7 के फीचर्स को एक एक करके देखेंगे जब हम इसकी इंस्टॉलेशन करेंगे। तो इस वीडियो में हमने IIS या Internet Information Services क्या होती हैं, इसके बारे में जानकारी ली। Internet Information Services Microsoft द्वारा डेवलप किया गया Web Server है जो Windows Operating Systems के साथ अवेलेबल है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.